कल क्या पढ़ा था हमने?
कल भैया ऑटो लॉन्च flow मतलब सब।
ऑटो लॉन्च flow पढ़ा था।
जी।
हम्म और ऑटो लॉन्च flow होता क्या है?
अ, सब flow होता है भैया।
कब यूज करते हैं?
अ, जब हमको रियूजेबिलिटी बढ़ानी हो और डुप्लीकेसी मेंटेन करनी हो।
डुप्लीकेसी मेंटेन करनी है।
हाँ मतलब रिमूव करनी हो कि मतलब डुप्लीकेसी ना बढ़े।
वाह। हम्म।
जी।
ठीक है, तो आज हम दो चीजें और देखने वाले हैं। पहली, एसिंक्रोनस flow क्या होता है जब हम रिकॉर्ड ट्रिगर की flow की बात करते हैं। रिकॉर्ड ट्रिगर flow में दो चीजें होती हैं जिसमें हमने सिर्फ एक ही देखी है कि एसिंक्रोनस flow क्या होता है, और दूसरी scheduled flow क्या होते हैं। ठीक है, स्टार्ट हम scheduled flow से करेंगे, उसके बाद फिर हम आगे एसिंक्रोनस flow पे वापस आएँगे।
जी।
अब अगर हम scheduled flow की बात करें तो इसका नाम ही है scheduled flow. ठीक है, तो ये एक स्पेसिफिक टाइम पे अगर हम इसको शेड्यूल करें तो उस पर चलता रहेगा बार बार।
हम्म,
जैसे कि फॉर एग्जांपल हम अकाउंट पे शेड्यूल एक मतलब एक flow शेड्यूल कर दें जो अकाउंट पे चले, और वो क्या करे, हर रात में हर रात में दस बजे अकाउंट पे चलता है और वो ये देखता है कि कौन से अकाउंट हैं जो पिछले एक महीने से उनमें कोई भी एक्टिविटी नहीं हुई है। ठीक है, उनमें कोई भी एक्टिविटी नहीं हुई है और अगर ऐसा है तो उन अकाउंट्स को एक्टिवेट कर दो।
जी।
ठीक है, सॉरी एक्टिवेट नहीं, डीएक्टिवेट कर दो।
हम्म, हम्म,
मतलब कि फिर से एक महीने पहले जितने भी अकाउंट हुए हैं, जितने सॉरी एक महीने पहले के जितने अकाउंट हैं, अगर एक महीने पहले से उन अकाउंट में तीस दिन पहले से उनमें कोई एक्टिविटी नहीं हुई है, लास्ट मॉडिफाइड डेट अगर तीस दिन पहले की है तो उनको उठाओ एंड then उसके बाद उनको एक्टिवेट और डी सॉरी उनको डीएक्टिवेट कर दो। कैसे करोगे? अकाउंट में एक फील्ड होती है एक्टिव, उसकी वैल्यू होती है यस और नो। तो उस एक्टिव फील्ड को नो कर देना है अगर अकाउंट की last modified date less than thirty days है या ग्रेटर देन थर्टी डेज है, जो भी है।
जी।
ठीक है। हम्म तो अब उस चीज पे आते हैं कि इसको करते कैसे हैं, क्रिएट कैसे होगा, क्या होगा। scheduled flow बहुत ही मतलब बेसिकली सीधी सी बात है, जब तुम्हारी कोई रिक्वायरमेंट हो और उस रिक्वायरमेंट का रिक्वायरमेंट सिंपल सी है, उसका कहना यह है कि मुझे एक flow शेड्यूल करना है या मुझे कोई एक प्रोसेस चाहिए जो शेड्यूल हो
हम्म।
हर स्पेसिफिक इंटरवल पे और ये काम करे, ठीक है, तो scheduled flow करोगे।
जी। हम्म।
उसमें ध्यान रखने वाली चीज ये है कि जो ये flow होता है, ये पूरा का पूरा flow, वो एक्चुअली में लार्ज साइज ऑफ रिकॉर्ड्स पे काम नहीं करता है।
हम्म, जी।
लार्ज साइज ऑफ रिकॉर्ड्स मतलब कि अगर तुम्हारा अ, तुम्हारे साथ बल्क में रिकॉर्ड क्रिएट हो गया ना तो flow नहीं चलता है।
हम्म।
और अगर इसको टेस्ट करना है कि flow चल रहा है या नहीं, तो कई सारी चीजें कर सकते हो।
जी।
एक तुम्हारा स्टूडेंट पे जो हमारा है वो बना हुआ है flow, जो कि वेलकम ईमेल भेजता है स्टूडेंट को, है ना।
हाँ जी। हम्म,
तो उस स्टूडेंट पे तुम 200 रिकॉर्ड एक साथ क्रिएट करके देखो,
जी।
और उसमें देखोगे एक बार ही ईमेल आएगी, 200 बार नहीं आएगी, जबकि आनी 200 बार चाहिए।
हाँ जी।
इसी तरह तुम ईमेल की जगह स्टूडेंट पे कोई बिफोर सेव flow चला दो या किसी और ऑब्जेक्ट पे बिफोर सेव flow चला दो। तो जब वो चीज़ करोगे, ठीक है, जब वो चीज़ करोगे तो पता चलेगा कि flow की लिमिटेशंस किस हद तक हैं।
हम्म,
flow हमेशा सिंगल रिकॉर्ड, दो रिकॉर्ड, चार रिकॉर्ड के लिए सही है, बट जैसे ही बल्क का बल्किफिकेशन पचास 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 रिकॉर्ड, सौ रिकॉर्ड, दो सौ रिकॉर्ड्स की बात आती है तो फिर वो प्रॉब्लम शुरू हो जाती है।
जी।
ठीक है,
हम्म,
तो वो चीज़ हमें ध्यान में रखनी होती है। इ- उसी तरह scheduled flow का भी काम है कि अगर तुम्हारे पास बहुत सारे रिकॉर्ड हैं जो शेड्यूल उस पर्टिकुलर इंटरवल में आएँगे, अ, वो उस चीज़ पे आएँगे, उसके ठीक है तुम्हें flow की जरूरत नहीं, फिर तुम्हें कुछ और करना पड़ेगा।
हम्म,
ठीक है, ये चीज़ होती है।
जी।
तो <clears throat> इस चीज़ पे हमारा है कि अगर बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड आते हैं हमें दूसरा सोल्यूशन सोचना पड़ेगा, बट अभी के लिए हम शेड्यूल पे बात कर लेते हैं। तो हम सेटअप पे जा रहे हैं, सेटअप पे हम यहाँ पे सर्च करेंगे flows, ठीक है, और यहाँ पे flow सर्च करेंगे एंड देन न्यू flow करेंगे।
हम्म, जी। हम्म,
तो जब हम यहाँ पे न्यू flow करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा कि वो वही सेम चीज पॉपअप आएगा, कई सारे ऑप्शंस होंगे, इसमें कौन सा सिलेक्ट करना है। इसमें हम रिकॉर्ड ट्रिगर्ड की का- बात कर चुके हैं, ऑटो लॉन्च की बात कर चुके हैं, अब ये तीन बचे हैं जिसमें से एक ये है,
हाँ जी।
ठीक है, जिसमें से कि ये scheduled flow है।
हम्म,
मतलब ये तीन हम पढ़ चुके हैं, चौथा ये है scheduled flow.
हाँ जी।
ठीक है, फिर किया क्रिएट। तो अब जब क्रिएट कर रहे हैं तो यहाँ पे पूछ रहा है सेट और शेड्यूल, कि आपका ये जो शेड्यूल है कब से चलेगा। ठीक है, जो आपका शेड्यूल है वो कब से चलेगा।
हम्म। हम्म। स्टार्ट डेट।
ठीक है,
जी।
तो हमें स्टार्ट डेट लेट से कि आज की है हमारी, और टाइम है हमारा 11 पीएम, ठीक है, 11 पीएम है, ठीक है।
जी। हम्म।
फ्रीक्वेंसी क्या होगी इसकी, एक ही बार चलेगा या डेली चलेगा या वीकली चलेगा, ठीक है, डिपेंडिंग ऑन अपनी रिक्वायरमेंट।
हम्म।
डेली अगर करते हो तो डेली हो जाएगा।
हम्म।
स्टार्टिंग फ्रॉम 2 फरवरी 2024 11 पीएम से डेली ये 11 पीएम पे चलेगा,
जी।
ठीक है। दूसरी चीज यहाँ पे ऑप्शनल ऑब्जेक्ट सेलेक्ट कर सकते हो कि ये सिर्फ उसी ऑब्जेक्ट का चूज करेगा, ठीक है, या फिर ऑब्जेक्ट सेलेक्ट ना करके यहाँ पे क्वेरी कर लो कि मुझे ये ऑब्जेक्ट चाहिए, इस ऑब्जेक्ट के रिकॉर्ड चाहिए मुझे,
हम्म। हम्म, जी।
ठीक है। तो मोस्टली मोस्ट केसेस में जब हम scheduled flow यूज करते हैं तो हम चूज ऑब्जेक्ट ही ऑब्जेक्ट चूज कर लेते हैं मोस्टली,
हम्म।
ठीक है।
जी।
तो जैसे कि हम यहाँ पे फॉर एग्जांपल हमने चूज किया अकाउंट, ठीक।
जी।
तो यहाँ पे हमें अब उसके फील्ड की जरूरत पड़ेगी, फिल्टर जरूरी है, हमें लगाना पड़ेगा। अभी हम कह सकते हैं कि एक्टिव इक्वल्स यस,
हम्म।
ठीक है, एक्टिव यस है।
हम्म।
अब यहाँ पे हम सबसे पहली चीज तो ये जो है, यहाँ पे हम रिसोर्स नहीं सेलेक्ट कर सकते, सबसे बड़ी चीज है।
हम्म।
तो अगर हम चाहें कि हम यहाँ पे कह दें कि जो लास्ट मॉडिफाइड डेट है उस अकाउंट की, last modified date equals current date minus thirty, जिससे कि हम पिछले तीस दिन पीछे चले जाएं, ठीक है।
हम्म।
लास्ट मॉडिफाइड डेट इक्वल्स नहीं, less than, less than और इक्वल करंट डेट माइनस थर्टी, ठीक है।
हम्म। ग्रेटर देन
ग्रेटर देन, ग्रेटर देन से आगे वाले मिल जाएंगे।
नहीं आपने
अच्छा, यहाँ सिलेक्टेड है वो ठीक है, लेस देन इक्वल होगा, बट हम यहाँ पे रिसोर्सेज सेलेक्ट नहीं कर सकते,
जी। हम्म।
ठीक है। तो अब ये कंडीशन तो हमने यहाँ पे लगा दी, इसको scheduled flow है तो इसको शेड्यूल्ड कर दिया, शेड्यूल,
जी।
ठीक है, शेड्यूल एंड देन यहाँ पे दे दिया डीएक्टिवेट अकाउंट, ठीक है,
हम्म।
एंड देन इसको सेव कर दिया।
जी।
अब यहाँ पे तुमने अपने अकाउंट पे क्वेरी करी, अब यहाँ पे क्या करना होगा, तुम्हें अकाउंट मिलेगा, और अकाउंट कैसे मिलेगा, रिकॉर्ड, उसका एक वेरिएबल होता है रिकॉर्ड का।
हम्म।
जब भी यहाँ पे अकाउंट चूज कर लेते हो, जब भी यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट चूज कर लेते हो ना, तो उसका जो ऑब्जेक्ट का होता है ना, वो रिकॉर्ड का वेरिएबल, एक वेरिएबल मिलता है रिकॉर्ड का, ठीक है।
हम्म।
तो अब हमें यहाँ पे डिसीजन लगाना है कि जो उस रिकॉर्ड, जो भी रिकॉर्ड आ रहा है, जो उसकी लास्ट मॉडिफाइड डेट है वो लेस देन है तीस दिन पहले से या नहीं,
जी। हम्म, जी।
ठीक है। तो अगर हम इस पे करें, क्या यूज करेंगे हम, डिसीजन,
हम्म। हम्म,
ठीक है, डिसीजन यूज करेंगे और कहेंगे कि check if Account is inactive, account is inactive from last thirty days, ठीक है।
जी।
आउटकम कह देंगे इनएक्टिव, अगर इनएक्टिव है तो ऐसा करेंगे, अगर इनएक्टिव नहीं है तो हम कुछ नहीं करेंगे, ठीक।
जी।
इनएक्टिव कैसे चेक करेंगे, हम चेक करेंगे जो रिकॉर्ड है हमारा, रिकॉर्ड उसका जो क्रिएटेड डेट है लेस देन और इक्वल। अब यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, ठीक है,
हम्म।
यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा,
फॉर्मूला क्रिएट करें भैया।
फॉर्मूला क्रिएट करना पड़ेगा, है ना, बिना फॉर्मूला के होगा नहीं।
हाँ जी।
तो उसके लिए हम वैल्यू पे न्यू रिसोर्स फॉर्मूला बनाएँगे और यहाँ कहेंगे F M today minus thirty,
हम्म।
ठीक है, करेंगे डेट एंड देन यहाँ पे डालेंगे flow dot current date minus thirty days,
हम्म,
है ना,
जी।
एंड देन वैलिडेट किया
हम्म,
एंड उसके बाद आपका काम हो गया। अगर वैलिड है तो ठीक है, नहीं वैलिड है तो नहीं ठीक है,
जी।
एंड देन डन, ठीक, ये हो गया।
हाँ जी।
देन डन किया, ये आउटकम पे एंड कर दिया एंड देन इनएक्टिव, अच्छा ये जो भी है एक ही जगह सी होना चाहिए, जो भी है।
हम्म,
अब यहाँ पे हमें अपडेट करना है, ठीक है, तो अब कैसे करोगे यहाँ पे अपडेट, अपडेट रिकॉर्ड्स, क्योंकि यहाँ पे अपडेट ट्रिगरिंग या अपडेट ऑप्शन नहीं आ रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या करोगे, अपडेट रिकॉर्ड्स, और यहाँ पे क्या है, ये अपडेट है तो U R zero one update record और डीएक्टिवेट,
जी। हाँ जी। हम्म, भैया वो गलती से क्रिएट वाला सिलेक्ट हो
ठीक है, अब date record U R zero one deactivate the account record, ठीक है,
गया। जी। जी।
और use the global record variable, इसने पहले ही कह दिया यहाँ पे कि आप रिकॉर्ड वेरिएबल यूज करके उसको कर सकते हो, ठीक है।
हम्म, जी।
एंड देन यहाँ पे करना क्या है, उसमें एक एक्टिव फील्ड होती है, एक्टिव और इक्वल्स नो कर देंगे, खत्म। यहाँ पे एक्टिव इक्वल्स नल ही किया है, सॉरी यस किया है ना, हाँ यहाँ एक्टिव इक्वल्स जो है यस और यहाँ एक्टिव इक्वल्स नो, मतलब कि हमने अकाउंट डीएक्टिवेट कर दिया है।
हाँ जी। हम्म, जी।
तो ये चीज हमारी उस चीज पे हो गई, ठीक है।
हम्म,
अब इस पे डेफिनेटली फॉल्ट पाथ होगा,
हाँ जी।
तो इस पे फॉल्ट पाथ पे अब यहाँ पे क्या करोगे फॉल्ट पाथ में,
भैया सब सब flow ऐड कर सकते हैं।
इस हम्म, सब flow ऐड कर सकते हैं या सब flow ही ऐड करोगे या क्या करोगे?
एरर हैंडलिंग के लिए तो वही करेंगे भैया जो हमने बनाया, ऑटो लॉन्च flow.
हम्म, तो हम यहाँ पे सब flow ही कॉल करेंगे,
जी।
सब flow ही कॉल करेंगे, जो कि होगा लॉग एरर, ठीक है।
जी।
लेबल इसका होगा जो भी है, S F zero one log error in Salesforce object and values यहाँ से पास कर दो उसको, ठीक है।
hmm, जी। हाँ जी।
जो भी वैल्यूज है, ये यूजर है इसका, और कंपोनेंट टाइप flow है, एरर टाइटल यही है कि error while updating the account record to inactive, interview ID तो डेफिनेटली देना बनता है, ठीक है।
हम्म, जी। हम्म, जी।
Flow interview G U I D, flow name तो भी तुम्हारा flow का नेम है दे दो, देना है तो। flow का नोड देना पड़ेगा डेफिनेटली, flow टाइप ये scheduled flow होगा, ये देखना पड़ेगा हमारे एरर लॉग ऑब्जेक्ट में है कि नहीं,
जी। हम्म, हम्म,
ठीक है, क्योंकि ये है पिक लिस्ट वैल्यू। अब पिक लिस्ट है तो हमें ये देखना पड़ेगा कि इसमें flow टाइप में क्या है, scheduled flow हमने ऐड किया कि नहीं। शेड्यूल्ड देखो नहीं किया, मिस कर गए,
हाँ जी।
तो हमें उस ऑब्जेक्ट में जाके ऐड करना पड़ेगा,
हम्म,
ठीक है।
जी।
हम्म, अब यहाँ पे हम आएंगे, जो हमारा है उसका नाम क्या है, कंपोनेंट सॉरी flow टाइप। यहाँ पे flow सर्च करेंगे, flow टाइप, और यहाँ पे हम ऐड करेंगे scheduled flow, ठीक है, ये भूल गए थे हम,
जी।
scheduled flow, ठीक, ये हो जाएगा scheduled flow. और एक और होगा जो कि होगा एसिंक्रोनस flow,
जी।
ठीक है, जो हम अभी देखेंगे। तो ये किया एंड सेव किया, यहाँ पे उसको दे दिया scheduled flow, ठीक है।
जी।
सेवेरिटी जो है तुम्हारी एरर हो जाएगी, flow नोड वगैरह दे देना।
जी।
एरर कंटेंट जो तुम्हारा आएगा वो flow डॉट फॉल्ट मैसेज से आएगा, ठीक है।
हम्म,
दो चीजें बती, flow नेम इसको डन करके इसको सेव कर दो पहले, वो इसलिए क्योंकि अब इसको एडिट करोगे तो साइड में खुलेगा और अब हम इजीली यहाँ से कॉपी कर लेंगे, ठीक है।
जी।
flow नेम में ये रहा, और flow नोड में जो हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा U R zero one colon deactivate the account record, ठीक।
जी।
तो ये तुम्हारा प्रॉपर पूरी की पूरी एरर हैंडलिंग हो गई और शेड्यूल हो गया।
हम्म,
अब इसको जब टेस्ट करोगे, इसको जब डिबग करोगे तो ये पूछेगा रन रोल बैक मोड में करना है क्या, let's run roll back mode में, ठीक है। और इसको रन किया और देखो उसको कुछ तो रिकॉर्ड मिले हैं और इधर गया एक्टिवेट डीएक्टिवेट भी किया उसने, ठीक है।
जी। हाँ जी।
और अगर हम यहाँ पे देखें तो पता नहीं कितने रिकॉर्ड मिले हैं उसको।
हम्म,
The account is I think एक ही रिकॉर्ड शायद उसको मिला है, जो भी है वो चल गया,
हाँ जी।
ठीक है।
हम्म,
तो यहाँ पे वो हो जाएगा, ठीक है। तो अब अगर ये सही चल रहा है तो इसको एक्टिवेट कर दो और तुम्हारा जो शेड्यूल्ड flow है वो हो गया तुम्हारा, ठीक है,
जी।
क्लियर हो गया। तो बेसिकली जो ये scheduled flow है और ये जो तुम्हारा एसिंक्रोनस flow है, ये दोनों एक्चुअली में एसिंक्रोनस flow के अंदर आते हैं, ठीक है।
हम्म,
ये जो दोनों एक्चुअली में हैं वो एसिंक्रोनस flows के अंदर ही आते हैं। अब उसका रीजन क्या है, क्यों इसको एसिंक्रोनस flows के अंदर आते हैं? अ, इसको एसिंक्रोनस flow कर दो, इसको scheduled flow बोल दो और इसको टाइम बेस्ड flow भी बोल सकते हो, ठीक है, time based flows.
हम्म,
Asynchronous flow के अंदर दोनों क्यों आते हैं?
हम्म,
क्योंकि ये एक्चुअली में क्या है कि ये एसिंक चलते हैं, मतलब उसी समय नहीं चलेंगे।
हम्म,
जब हम उनको एक्टिवेट डीएक्ट करेंगे या कोई डीएमएल होगा तो उसी समय नहीं चलेंगे, वो फ्यूचर में कुछ टाइम के बाद चलेंगे,
हम्म, जी।
ठीक है।
हम्म,
फ्यूचर में कुछ टाइम के बाद मतलब कि हमारा एक मिनट बाद, दस मिनट बाद, या फिर डेली दस बजे, डेली ग्यारह बजे ऐसे चलेंगे वो फ्यूचर के हिसाब से।
जी।
वो हमारा जो है वो उसी समय रियल टाइम पे नहीं चलेंगे कि हमने कुछ किया और हो गया,
हम्म।
ठीक है।
हाँ जी।
तो इसलिए इनको हम एसिंक्रोनस flow बोलते हैं, ठीक है।
जी।
अब ये टाइम बेस्ड flow आ गया, ये शेड्यूल्ड flow हमने देख लिया कि शेड्यूल्ड होता है जो भी उसका टाइम बेस जो भी हम उसको डिसाइड करते हैं कि किस बेस पे कैसे कहाँ पे करना है, वो उसके हिसाब से flow शेड्यूल हो जाता है, ठीक है।
जी।
ये तुम्हारा शेड्यूल flow में आ जाता है। अगर हम बात करें टाइम बेस्ड flow की, तो ये इंपॉर्टेंट होता है जब हमें अपने flow का एग्जीक्यूशन कुछ डिले करना होता है, ठीक है।
हम्म, हम्म,
अपने flow का एग्जीक्यूशन हमें डिले करना होता है।
जी।
डिले कैसे मतलब, लेट से कि हमें कहना है कि हमारा रिकॉर्ड जब क्रिएट हो, सबसे पहली चीज तो ये जो होता है ये ना record triggered flow में ही मिलेगा और कहीं नहीं मिलेगा,
जी।
ठीक है। ये जो ऑप्शन है ये record triggered flow में ही है, ठीक, और किसी flow में ऑप्शन नहीं है ये जो एसिंक्रोनस या टाइम बेस्ड का है।
हम्म,
अब इसमें यह है कि हमने बोला कि हमारा कोई रिकॉर्ड क्रिएट हुआ उसके एक मिनट बाद flow चले या दो मिनट बाद चले या पाँच मिनट बाद चले, ठीक है।
जी। हम्म।
उसका बेस्ट एग्जांपल है कि हमारे अगर कोई भी असाइनमेंट रूल्स, जो कि हम आगे पढ़ेंगे, असाइनमेंट रूल्स अगर कोई भी हमें flow के थ्रू रन कराना है ठीक है। तो असाइनमेंट रूल्स हमारे जो होंगे वो हमेशा एसिंक्रोनस टाइम बेस्ड flow में ही चलेंगे, जैसे केस और लीड के असाइनमेंट रूल हुए।
हम्म।
ठीक है। इसके पीछे क्या रीजन है, कैसे, वो हम बाद में बात करेंगे, बट अभी के लिए जो एग्जाम्पल हमारा वो ये है कि कोई भी हमारा असाइनमेंट रूल इमीडिएटली नहीं चलेगा, और इमीडिएटली चलेगा तो चलेगा नहीं वो, इसलिए हम हमें उसको डिले करना पड़ेगा, एक मिनट डेढ़ मिनट ऐसे करके। ठीक है।
हम्म, जी।
दूसरा चीज जो हम देखेंगे एक्चुअली में करके, और वो ये भी देखेंगे कि हाँ ये हमारा वर्क कर रहा है, वो ये कि हमने ये जो एरर लॉग ऑब्जेक्ट बनाया है, ठीक है,
जी।
इसमें कई सारी चीजें, कई सारे कई सारे न्यू फील्ड हमने ऐड किए हैं, मतलब उस दिन के बनाने के बाद, जैसे कि flow का डेवलपर नेम, मतलब flow की एपीआई, flow जो बनाते हैं उसका जो एपीआई बनता है वो ये हो, ठीक है, लेबल तो ये हुआ, पीछे ये, ठीक है।
जी।
इंटरव्यू स्टेटस मतलब flow कंप्लीट हुआ या नहीं हुआ, ठीक है।
हम्म, जी।
इंटरव्यू की आईडी तो हम पहले ही ले रहे थे, flow का वर्जन हमने उस दिन नहीं लिया था, इंटरव्यू ड्यूरेशन इन मिनट्स ये भी हमने उस दिन नहीं लिया था, और flow का नेम स्पेस अगर flow मैनेज पैकेज से है तो।
जी।
तो ये तीन चार फील्ड हमने नए बनाए, ठीक है। और अब ये है कि हम क्या करते हैं एरर हैंडलिंग में अपने flow से हमें सिर्फ इंटरव्यू आईडी की जरूरत होती है, क्योंकि यही मिलता है, बाकी नहीं मिलता हमें अपने एरर हैंडलिंग में, ठीक है।
जी।
अब हम इस इंटरव्यू आईडी का यूज करके एक ऑब्जेक्ट होता है flow इंटरव्यू लॉग, salesforce का एक ऑब्जेक्ट है, स्टैंडर्ड ऑब्जेक्ट है flow इंटरव्यू लॉग, ठीक है।
जी। हम्म,
flow इंटरव्यू लॉग ये होता है एक ऑब्जेक्ट। इस ऑब्जेक्ट के अंदर हमें मिलता है कि कौन सा flow था, उसका डेवलपर नेम मतलब उसकी एपीआई क्या है, और उसका लेबल क्या है, उसका नेम स्पेस क्या है, उसका वर्जन क्या है, ड्यूरेशन क्या है, कितने देर तक चला flow, उसका स्टेटस क्या है, इतना कुछ हमको मिल जाता है, ठीक।
जी।
अब हम अगर चाहें जैसे कि ये ये तो हाँ ये एरर है, इसमें पॉपुलेटेड है ये वैल्यूज, ठीक है। ये इसलिए पॉपुलेटेड है क्योंकि एक flow है जो चलता है और पॉपुलेट करता है।
हाँ जी।
अभी हम उस flow को डीएक्टिवेट करेंगे, ठीक है। flow यहाँ पे किया हमने, और यहाँ रहा flow, सब flow है ये तो आर टी ये रहा, ठीक है। इस flow को हम डीएक्टिवेट करेंगे और ये flow एक्चुअली में एसिंक flow है जो कि एक मिनट बाद चलता है, इसको डीएक्टिवेट कर दिया मैंने, ठीक है।
जी। हम्म,
तो अब अगर देखोगे तो ये अगर हम कोई एरर लॉग करें, लेट्स से कॉन्टैक्ट में चलते हैं और कोई भी एक कॉन्टैक्ट में जाके यहाँ पे हमने अपना flow ऐड कर रखा है। flow कैसे ऐड करते हैं वो हमने दिखा दिया है पहले ही कई बार, ठीक है।
हाँ जी। जी।
तो यहाँ पे हम अगर नेक्स्ट करेंगे तो ये एरर आएगा, ठीक। एरर मैसेज हम दिखा रहे हैं basically there was an error while creating contact record, please reach out to your admin and ask them to check the logs, also an email has been sent, ठीक है।
hmm, जी।
मैंने इसको फिनिश किया। अब अगर हम एरर लॉग ऑब्जेक्ट में जाएं तो वहां पे एक हमें एरर लॉग मिलेगा जो आज क्रिएट हुआ है, जो कि है ये नाइन्थ, नाइन्थ वन, ठीक है।
हम्म।
और चाहो तो हम इसमें चेंज ओनर नहीं, चाहो तो इसमें हम लिस्ट व्यू में एक फील्ड और ऐड कर सकते हैं जो कि है क्रिएटेड डेट, जो बताया गया ये flow कब क्रिएट हुआ।
हम्म,
तो ये आज का हुआ है ten twenty A M second February, ठीक।
हाँ जी।
तो हम इसको क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमें दिखेगा कि ये वैल्यूज यहाँ पे नहीं पॉपुलेट हो रही हैं, क्योंकि हम सिर्फ ये तीन वैल्यू पॉपुलेट कर रहे हैं, बाकी चार नहीं कर रहे, चार या पांच, ठीक है।
जी। हम्म,
अब हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे ठीक है चलो एक काम करते हैं, flow, एक flow बनाते हैं, record triggered flow error log object पे, जो कि इस वैल्यू को उठाएगा, flow इंटरव्यू लॉग में क्वेरी करेगा और इन वैल्यूज को पॉपुलेट कर देंगे हम,
हम्म, हम्म,
ठीक है, यही करेंगे।
जी। हाँ जी।
अब इसमें कंडीशंस हैं, ये जो लॉग है ये flow का भी हो सकता है, ये क्लास का भी हो सकता है, ट्रिगर का भी हो सकता है, किसी का भी हो सकता है। तो जो हमारा रिकॉर्ड ट्रिगर्ड flow बनेगा उसमें कंडीशन होनी चाहिए,
हम्म,
और वो कंडीशन क्या होगी, उस रिकॉर्ड ट्रिगर्ड flow की कंडीशन क्या होगी। इस ये जो लॉग तुम्हारा क्रिएट होगा वो लॉग जरूरी नहीं है कि हर बार flow का ही क्रिएट हो, ये भी हो सकता है कि ये लॉग flow से क्रिएट हुआ है, या फिर उस लॉग को लॉग इसलिए क्रिएट हुआ क्योंकि एरर हमारी एपेक्स में आई थी, या फिर वो लॉग इसलिए क्रिएट हुआ क्योंकि एरर हमारी एल डब्ल्यू सी में आई थी।
हम्म,
तो अब ये जो इंटरव्यू वाला कॉन्सेप्ट है, ये जो flow डिटेल वाला कॉन्सेप्ट है, ये सिर्फ flow के केस में ही आएगा,
हाँ हाँ। तो जी।
ठीक है। तो क्या कंडीशन होनी चाहिए,
इंटरव्यू इंटरव्यू आईडी नल ना हो।
इंटरव्यू आईडी नल ना हो, और
हम्म,
ये चीजें सोचनी पड़ेंगी। हर चीज जो है क्या कहते हैं तुम्हें कोई दूसरा आदमी नहीं आके बताएगा
जी।
कि जो है बस तुम्हें बोला हाँ कंपोनेंट टाइप flow होना चाहिए,
कंपोनेंट टाइप flow. जी।
ठीक है। बट ये चीज तुम्हें खुद सोचनी पड़ेगी कि अच्छा ऐसा है तो इसमें ये भी तो हो सकता है, इसमें ये भी तो हो सकता है,
हम्म,
ठीक है।
हम्म, जी भैया।
तो अब हम flow बनाएंगे, record triggered flow error log object पे कंडीशंस बनाएंगे, ठीक है। Record triggered flow ए, किस ऑब्जेक्ट पे होगा? एरर लॉग ऑब्जेक्ट पे होगा।
हम्म।
ठीक है, एरर लॉग कब? जब क्रिएट हुआ हो।
हम्म।
ठीक है, कंडीशंस क्या होगी इसकी?
जी।
ये कंडीशन इंपॉर्टेंट है, उसका जो flow टाइप या flow टाइप नहीं कंपोनेंट टाइप जो है हमारा, वो होना चाहिए flow, तभी ये चलेगा, नहीं तो नहीं चलेगा।
हम्म। जी।
ठीक है, दूसरा जो flow इंटरव्यू आईडी है does not equal to null, null नहीं होनी चाहिए,
हम्म। जी।
और flow interview ID is null false होनी चाहिए,
हम्म।
इज नल फॉल्स।
हम्म।
अगर ऐसा है तो ही वो चलेगा, नहीं तो नहीं चलेगा।
हम्म,
ठीक है, उसके बाद अब हमें करना क्या, हम इनमें से कौन सा यूज करेंगे, रिलेटेड वाला या फास्ट फील्ड अपडेट वाला?
जी।
इन जो ऑप्शंस हैं हमारे पास दोनों, इन दोनों ऑप्शंस में हम कौन सा वाला चूज करेंगे? क्या
फास्ट फील्ड वाला भी।
फास्ट फील्ड वाला? और फास्ट फील्ड वाला क्यों करेंगे?
यार समझ नहीं आ रहा इस वाले में। एरर लोग।
क्या समझ में नहीं आ रहा है? वो जो है उसके इस ये जो तुमको बताया है, इसके अलावा कोई तुम्हें चौथा क्वेश्चन जो है पूछा जाएगा क्या? देखो जरा बताओ इसमें से तुम्हें क्या समझ में नहीं आ रहा है, और इसमें तुम्हें ऐसा क्या, इसमें से इसमें इसके अलावा कोई और दूसरा तुम्हें एक्स- करना है इसमें, ये बताओ।
नहीं।
तो इसमें से अब बताओ इस इससे तुम्हें क्या पता चल रहा है?
भैया एक बार रिक्वायरमेंट बताना।
रिक्वायरमेंट ठीक है। जब भी एरर लॉग क्रिएट होगा और अगर एरर लॉग का कंपोनेंट टाइप flow है और उसकी flow इंटरव्यू आईडी नल नहीं है, तो हमें क्या करना है, flow interview ID, flow interview logs object में क्वेरी करना है और ये जो फील्ड है इन अब फील्ड्स को अपडेट करना है।
बिफोर पे चलेगा भैया।
बिफोर पे चलेगा, है ना?
हम्म, क्योंकि सेम सेम ऑब्जेक्ट है।
हाँ, तो पहले क्यों नहीं समझ में आ रहा था? उन सारे क्वेश्चंस के अलावा भी और कोई क्वेश्चंस है मुझे समझ में नहीं आ रहा। उ- इस पूरे flow में जितने भी flow बनाओगे उन सारे क्वेश्चंस के अलावा अगर तुम्हें कोई और क्वेश्चन पूछने को मिले तो बताना।
हम्म, जी ठीक।
अगर यही समझ तुम बेसिक से अगर क्लियर नहीं होंगे, वो चाहे ट्रिगर हो वो चाहे flow हो, दोनों में सेम ही तरह का चीज होता है।
हम्म,
अगर तुम्हें ये बेसिक्स क्लियर नहीं होगा, पता ही नहीं है कि करना क्या है, तो फिर कोई फायदा नहीं है। तो पहले तुम्हें बेसिक्स क्लियर करने पड़ेंगे।
जी।
ठीक है, और इसीलिए वो चीज़ वो एक प्रॉपर पूरा एक डायग्राम बनाया है कि जैसे समझ में आए कि हाँ चल क्या रहा है उसमें और क्या पूछना चाहिए क्या नहीं। अब ये हो गया हमारा। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप जो हमारा होना चाहिए, क्योंकि अभी हमारे पास इंटरव्यू लॉग ऑब्जेक्ट की डिटेल्स नहीं है, हमारे पास सिर्फ उसकी आईडी है flow इंटरव्यू की।
हम्म।
ठीक है, और flow इंटरव्यू लॉग में भी एक flow इंटरव्यू आईडी होती है और हमारे पास ये flow इंटरव्यू आईडी है ही।
जी।
तो अब हमें गेट करना है flow इंटरव्यू लॉग और सिर्फ वही लॉग गेट करना है जिसकी flow इंटरव्यू जीयूआईडी हमारे वाले जीयूआईडी से मैच करे,
हम्म।
क्योंकि salesforce में तो हजारों हो सकते हैं इंटरव्यू लॉग्स, बट हमें चाहिए इकलौता वही जिसकी मैच करे, और flow इंटरव्यू जीयूआईडी हमेशा यूनिक होगी।
हाँ जी। हम्म। जी।
ठीक है, तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, गेट रिकॉर्ड करेंगे। ठीक है, गेट रिकॉर्ड्स, गेट रिकॉर्ड्स करेंगे और यहाँ पे करेंगे जी आर जीरो वन गेट, इसको कॉपी कर लेता हूं मैं, flow इंटरव्यू लॉग और रिकॉर्ड।
हम्म,
ठीक है,
जी।
कौन सा ऑब्जेक्ट है, flow इंटरव्यू लॉग, ये रहा।
हम्म।
ठीक है, कंडीशन क्या होगी यहाँ पे, यहाँ पे कंडीशन क्या होगी,
भैया इंटरव्यू आईडी मैच होनी चाहिए तो।
इंटरव्यू आईडी मैच होनी चाहिए।
हाँ जी।
तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, flow interview G U I D equals किससे मैच होनी चाहिए, रिकॉर्ड के flow इंटरव्यू आईडी से।
हम्म। जी।
इससे मैच करेगी तो हमें रिकॉर्ड मिल जाएगा, only the first record automatically store all the fields, flow save कर दो। ठीक है, ये हो गया यहाँ तक।
हम्म। हाँ जी।
ठीक है, अब नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या करना है हमें, एक तो ये फॉल्ट पाथ है इसमें ऐड कर लेना, सब flow जो भी है। ठीक है, नेक्स्ट जो है हमारा वो ये है कि हमें चेक करना है कि इससे हमें रिकॉर्ड मिला कि नहीं मिला।
हम्म।
हो सकता है किसी ने मॉडिफाई कर दिया हो, हमें रिकॉर्ड मिला ही ना हो।
जी।
तो हम इस पे करेंगे प्लस और डिसीजन यूज करेंगे, check if the record was found. ठीक है, और इसमें कहेंगे रिकॉर्ड फाउंड।
जी।
अब कैसे चेक करेंगे रिकॉर्ड फाउंड, क्या हमारे पास तरीका है, क्या डिस्कस किया था हमने,
हम्म।
जब भी हम गेट रिकॉर्ड यूज करते हैं और हमें उसको यूज करना होता है तो हमने क्या तरीका डिस्कस किया था,
हम्म।
कोई नहीं, फिर से बता देता हूँ, अब मत भूलना।
जी।
जब भी हम गेट रिकॉर्ड यूज करते हैं और हमें यह चेक करना हो कि वो रिकॉर्ड मिला है या नहीं, तो उसी गेट रिकॉर्ड एलिमेंट से जो रिकॉर्ड सिंगल वेरिएबल जो गेट रिकॉर्ड है उसका जो आईडी है, हर ऑब्जेक्ट में आईडी होता ही होता है, उसका जो आईडी है उसमें दो कंडीशन लगाएंगे, does not equal to null
हाँ। हाँ जी और एक।
और उसका जो आईडी है इज नल फॉल्स। ये दोनों कंडीशन लगाएंगे, अगर ये दोनों ट्रू हुए इसका मतलब कि ये रिकॉर्ड मिला है हमको।
जी।
ठीक है, तो जब भी गेट रिकॉर्ड से चेक करना होगा मिला नहीं, ये कंडीशन लगेगी। अगली बार पूछूंगा नहीं बता पाए तो समझ लेना। ठीक है, अब ये आ गया हमारा। अगर रिकॉर्ड फाउंड हो गया तो हमें क्या करना है, अपडेट करना है। कौन से रिकॉर्ड को अपडेट करना है? सेम रिकॉर्ड को अपडेट करना है, ट्रिगरिंग रिकॉर्ड को।
हम्म।
ठीक है, अब इसको अपडेट करते हैं। U R zero one update log object. ठीक है,
जी।
अब कौन सी फील्ड करनी है? दो तीन चार फील्ड्स हैं शायद। एक तो ये flow का जो डेवलपर नेम है वो क्या है, मतलब flow का एपीआई नेम। दूसरा flow का नेम स्पेस क्या है, तीसरा flow का वर्जन क्या है, चौथा इंटरव्यू का टाइम क्या है, और एक स्टेटस भी तो है, इंटरव्यू स्टेटस।
हम्म।
ये पांच फील्ड्स हमें अपडेट करनी है। ठीक है,
हम्म। हम्म।
अब यहाँ पे flow का डेवलपर नेम मिलेगा कहाँ से हमको? जो हमने रिकॉर्ड गेट किया है flow इंटरव्यू लॉग, उसके अंदर है developer name, flow developer name.
हम्म, जी।
ठीक है, इसी तरह जो हमने गेट किया है उसके अंदर है flow का नेम स्पेस, flow का नेम स्पेस।
जी।
flow वर्जन नंबर है हमारा, इसके अंदर वर्जन नंबर है, flow वर्जन नंबर। तो जो हम जैसे ही सेव एज करते हैं नया नया वर्जन बनता जाता है ना, तो वो यहां से मिल जाएगा हमें।
हाँ जी। चेंज। हम्म।
इंटरव्यू स्टेटस कहाँ मिलेगा? अगेन ड्यूरेशन जो भी है, ठीक है, ये रहा duration, interview duration in minutes. और स्टेटस कहाँ से मिलेगा? यहां से मिलेगा इंटरव्यू स्टेटस। एक चीज और अपडेट कर सकते हो जो कि है flow का नेम। लेट्स से कि डेवलपर ने गलती से कुछ और नेम दे दिया flow का, तो हम, हमें यहाँ पे flow का नेम भी मिलता है।
हम्म।
ठीक है, flow, एक मिनट, flow का नेम यहाँ पे कहाँ से मिलता है? ये नेम यही होता है शायद, नेम ही होता है flow का नेम, बट इसमें एक बार पढ़ लेते हैं इस ऑब्जेक्ट में।
जी।
यहाँ पे नेम होता है, नेम नहीं नहीं नेम नहीं होता, इंटरव्यू स्टेटस flow, ये रहा flow label, sorry sorry flow label होता है, ठीक है, नेम नहीं होता, flow लेबल होता है।
जी। जी।
तो यहाँ पे हमें बेसिकली flow लेबल यूज करेंगे, तो क्या करेगा, flow का लेबल हमें दे देगा,
जी।
लेकर नहीं रहा यार, ठीक है। तो अब क्या हुआ, अगर उसने गलती से गलत नेम भी डाल दिया तो यहाँ से हम पूरा सही नेम अपडेट कर देंगे, ठीक है।
हम्म।
एंड देन इसको सेव किया, सेव करने के बाद फिर से वही यहाँ पे फॉल्ट पाथ सब flow यहाँ क्या कर दिया, अच्छा फॉल्ट पाथ इसमें आएगा ही नहीं क्योंकि ये सेम रिकॉर्ड का है, ठीक है, ये एक्चुअली में सेम रिकॉर्ड का है इसलिए फॉल्ट पाथ नहीं आएगा, ठीक है।
हम्म,
तो ये हो गया हमारा, ठीक। अब इसको एक्टिवेट करने से पहले हम टेस्ट करेंगे, तो डिबग किया, हमारा जो भी रिकॉर्ड है उसको किया लॉग और इसको रन किया, तो एटलीस्ट पता चलेगा कि हमारा flow सही चल रहा है कि नहीं। flow सही चल रहा है, ठीक है।
जी।
और यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे वैल्यूज भी दिखाएगा कि क्या कैसे वैल्यूज आई है, ठीक।
हम्म, जी।
अब इसको एक्टिवेट कर देते हैं। अब एक जो टेस्टिंग है उसकी करते हैं, कॉन्टैक्ट पे जाएंगे, कोई भी कॉन्टैक्ट ओपन किया, नेक्स्ट किया तो एरर आएगा, एरर आ गया, ठीक।
हम्म,
तो लॉग जनरेट हो गया होगा हमारा, एरर लॉग,
जी।
ठीक है। ये रहा टेंथ जो आज क्रिएट हुआ है, इस पे क्लिक करोगे वैल्यूज पॉपुलेट नहीं हुई है, ठीक है।
जी।
अब पचास बार क्रिएट कर लो, पचास बार देख लो, वैल्यूज पॉपुलेट नहीं होंगी, ये वैल्यूज पॉपुलेट नहीं होंगी। तो क्या हमारे पास flow का एपीआई नेम नहीं है, या flow का वर्जन नहीं है, या फिर इंटरव्यू का स्टेटस नहीं है? सब कुछ है except flow name, flow name space, name नहीं, flow नेम स्पेस, सब कुछ है हमारे पास उस लॉग में,
हम्म, जी।
बट ये ले क्यों नहीं रहा है, अपडेट क्यों नहीं हो रहा है, ठीक है।
हम्म,
इसका रीजन है, इसका रीजन ये है कि flow कंप्लीट होने में एटलीस्ट थोड़ा बहुत टाइम तो लेता ही है,
जी।
ठीक है। flow का एरर हुआ, ठीक है, एरर लॉग हुआ, जैसे ही हम नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं एरर लॉग हो जाता है, ठीक है, जैसे हम क्लिक करते हैं एरर लॉग हो जाता है, है ना।
हाँ जी। जी।
और जब एरर लॉग होता है तो उसका जब हम फिनिश करते हैं तो flow फिनिश होता है,
हम्म, जी।
ठीक है। जब हम फिनिश करते हैं तब जाके flow फिनिश होता है, है ना।
हम्म,
तो अब उसको हमारा लॉग क्रिएट हो गया, जैसे ही क्रिएट हुआ हमारा flow चल गया, अभी तक flow फिनिश, उधर flow फिनिश ही नहीं हुआ, दूसरा flow हमारा अलग से चल गया,
हम्म।
ठीक है, तो इसको जो है वो करने के लिए अब हमें पता है कि हमें इंफॉर्मेशन तो चाहिए ही चाहिए होगी।
जी।
अब हमें ये भी पता चल गया कि ये हमारा ऐसे चल ही नहीं रहा है रियल टाइम में।
हम्म। जी।
तो जब रियल टाइम में नहीं चल रहा है तो फिर हम क्या करते हैं, तब हम यूज करते हैं एसिंक्रोनस flow. यहाँ पे हमारी रिक्वायरमेंट ही एसिंक्रोनस flow की बन रही है।
जी।
ठीक है, अब वो कैसे करेंगे, इसी flow को हम जो है एडिट करते हैं, सेव एज करते हैं और इसी flow को कन्वर्ट करते हैं एसिंक्रोनस flow में।
हम्म।
ठीक है, कैसे करेंगे, जो record triggered flow है यहाँ पे एडिट पे क्लिक करो
जी। जी।
तो सबसे पहली चीज जो हमारा एसिंक्रोनस flow होता है वो सेम रिकॉर्ड पे नहीं चलता। सेम रिकॉर्ड मतलब कि तुम फास्ट फील्ड अपडेट पे एसिंक्रोनस flow नहीं चला सकते हो।
जी।
उसका रीजन है, उसका रीजन अगेन वही, वो थोड़ी देर बाद चलेगा। अब थोड़ी देर बाद चलेगा तो हमारे पास सेम रिकॉर्ड थोड़ी रहेगा, हमें नया रिकॉर्ड लेना पड़ेगा।
जी।
ठीक है, तो हम क्या करते हैं, एक्शंस एंड रिलेटेड रिकॉर्ड्स हमेशा सेलेक्ट करेंगे, भले ही हमें उसी रिकॉर्ड को अपडेट करना है।
जी। हम्म,
ठीक है, उसके बाद इंक्लूड करेंगे रन एसिंक्रोनसली पाथ। ठीक है, और नहीं करना है तो मत करो, वैसे इसको कर सकते हो।
जी।
ठीक है, एंड then save किया।
जी।
तो जब ये चेकबॉक्स चेक करोगे और इसको सेव करने के बाद देखोगे तो यहाँ देखोगे तुम्हारे पास दो चीजें आ गई, एक इधर कह रहा अभी के अभी दौड़ूंगा, एक कह रहा थोड़ी देर में दौड़ूंगा।
हम्म, जी।
ठीक है, अब इसमें एक तीसरा और आ सकता है, वो ये कि अगर इसको एडिट करो शेड्यूल्ड पाथ को, तो यहाँ पे एक आता है रन इमीडिएटली और एक आता है रन एसिंक्रोनसली।
हम्म, हम्म, जी।
ठीक है, ये अपने आप थोड़ी देर में चलेगा, कब चलेगा नहीं पता, सॉरी इसमें पता है।
हम्म,
Run this path runs asynchronously after all changes are committed, मतलब जब तुम्हारा एक चेंज हो जाएगा उसके बाद ये चलेगा।
हम्म,
ठीक है, एक दूसरा ये होता है जो हम देखने वाले हैं, वो ये कि हम शेड्यूल्ड पाथ ऐड भी कर सकते हैं। इसमें प्लस में क्लिक करो और पाथ लेवल, जैसे तुमको एक मिनट बाद चलाना हो तो कह दो कि आफ्टर वन मिनट।
हम्म, हम्म,
ठीक है, आफ्टर वन मिनट हो गया तुम्हारा।
जी।
टाइम सोर्स कब, और सबसे पहली चीज तो यहाँ पे डेट, डेट फील्ड ही आएगी टाइम सोर्स में।
जी।
ठीक, टाइम सोर्स में हमेशा डेट फील्ड ही आएगी, ठीक है, और कोई फील्ड नहीं आएगी।
हम्म,
तो टाइम सोर्स में व्हेन लॉग इज क्रिएटेड हमें तभी चाहिए, ठीक है, कि जब लॉग क्रिएट हुआ हो, या फिर लॉग की क्रिएटेड डेट।
तो जब लॉग क्रिएट हुआ हो उसके एक मिनट बाद, इसमें कई सारे ऑप्शन है, देखो month after, month after months before, days after days before, hours after hours before, minutes after minutes before. हमें क्या चाहिए, एक मिनट बाद।
जी।
ठीक है, ये भी बना और भी बना सकते हो। और ये जो बिफोर वाले कॉन्सेप्ट हैं, बिफोर वाले कॉन्सेप्ट भी बताते हैं।
हम्म,
इनवॉइस है तुम्हारी, ठीक है, रियल टाइम प्रोजेक्ट्स में क्या होता है, इनवॉइस बनती है, इनवॉइस का रिकॉर्ड बनता है सिस्टम में, ठीक है।
हम्म, हम्म,
और हम कस्टमर को रिमाइंडर भेजते हैं तीस दिन पहले कि तुम्हारी इनवॉइस ड्यू है, पे कर दो, अगर पे नहीं किया है।
हम्म,
फिर हम पंद्रह दिन पहले भेजते हैं कि तुम्हारी इनवॉइस ड्यू है भाई, पे कर दे, ठीक है।
हम्म,
फिर हम दस दिन पहले भेजते हैं कि अब तो पे कर दे, ठीक है।
जी।
तो वो बिफोर्स वाला आएगा। यहाँ पे क्या सिलेक्ट करोगे, जो तुम्हारा इनवॉइस ऑब्जेक्ट होगा उसका इनवॉइस का due date thirty days before, thirty days before, ठीक है। तो जरूरी नहीं कि सिर्फ हम आफ्टर ही करेंगे, ठीक है।
जी।
इसको सेव किया एंड देन उसके बाद अब क्या करना है हमें, हमारा जो ये पूरा का पूरा टंटा है हमें इधर लाना है, ठीक है।
हाँ जी।
तो बहुत आसान है, इस गेट रिकॉर्ड को कट करो, यहाँ पेस्ट करो।
हाँ जी।
अब इस डिसीजन को भी कट करो, ये पूछेगा क्या कौन सा कट करना है, हम कहेंगे not none, cut all path, cut element, और यहाँ पेस्ट कर दो।
hmm, जी।
हो गया तुम्हारा। अब ये एक मिनट का इधर हो गया,
हम्म।
ठीक है, आफ्टर वन मिनट। अब इसको हम एक्टिवेट करें क्योंकि टेस्टेड है वो हमारा, ठीक है, ये एक्टिवेट हो गया।
जी। हम्म,
अब अगर हम इसकी टेस्टिंग करें, कॉन्टैक्ट पे जाके कोई भी एक कॉन्टैक्ट ओपन करें और क्लिक करें नेक्स्ट रिकॉर्ड पे, तो यहाँ पे एरर आ गई, इसको फिनिश करेंगे तो अब हमारा flow शेड्यूल हो गया होगा।
हम्म,
दिखेगा कहाँ पे, सेटअप में जाओ, यहाँ पे सर्च करो time based flows, time based work flows, इसी के अंदर flow भी आता है तुम्हारा, ठीक है।
जी।
टाइम बेस्ड वर्क flow आया, इसको सर्च करो तो ये यहाँ पे देखो दो दिख गए, ठीक है।
हाँ जी।
एक, एक तो शेड्यूल्ड पाथ वाला है और एक ये वो flow आफ्टर कमिट जिसमें कुछ नहीं है।
हम्म।
दो है ना इसमें, एक ये एसिंक्रोनस वाला है और एक ये है।
हाँ जी।
तो ये दोनों यहाँ पे शेड्यूल हो गए, एक में कुछ नहीं है, एक में है, ठीक।
हम्म,
अब ये दस, अ, टेन फोर्टी थ्री पे चलेगा। अब हम इसको सर्च करेंगे, थोड़ी देर में गायब हो जाना चाहिए इसको, ठीक है। ये थोड़ी देर में गायब होगा और हमारा एरर रिकॉर्ड हो जाएगा अपडेट। ये देखो अभी, अच्छा अभी नहीं सर्च करा, अभी भी है टेन फोर्टी थ्री ही है अभी, टेन फोर्टी फोर तक वेट करते हैं और फिर जैसे ही इसको सर्च करेंगे ना ये गायब हो जाएगा अपने आप, ठीक है। तो इसको वेट करते हैं एक मिनट और।
सर्च अभी भी है। अच्छा ये कब चलेगा, टेन फिफ्टी सेवन पे कह रहा है ये चलेगा, इसको तो मैं कर देता हूँ डिलीट, इसकी जरूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये वैसे भी आफ्टर कमिट वाला है, ये ये वाला, ये ठीक है, इसकी जरूरत नहीं है हमें, इसको हम डिलीट कर देते हैं सेलेक्ट करके, एक ही चाहिए हमें।
हम्म, हम्म,
हाँ अम, हाँ देखो चला गया वो, ठीक है, वो चला गया।
हम्म,
अब यहाँ पे आओगे लॉग पे, अगर एरर लॉग पे वापस जाओ तो तुम्हें एक एरर लॉग मिलेगा इलेवेंथ वाला,
हम्म,
इस पे क्लिक करोगे तो अब देखोगे ये वैल्यू पॉपुलेट हो चुकी हैं,
हम्म, बड़ा हाँ जी।
पॉपुलेट हो चुकी हैं।
हाँ जी।
तो ये जो तुम्हारा flow है, एस मतलब एसिंक्रोनस flow या आफ्टर मतलब टाइम बेस्ड flow, दो दो चीजें बेसिकली हैं।
हम्म,
एसिंक्रोनस flow तो जब सब कुछ खत्म हो जाएगा तब चलेगा, ठीक है, और इसमें क्या है कि इसमें टाइम भी लग सकता है, दस मिनट, बीस मिनट, पंद्रह मिनट, पचास मिनट, एक घंटे, तब चले ये।
जी।
और यहाँ पे अगर टाइम डिसाइड कर दोगे तो वो उतने टाइम के बाद चल जाएगा,
हम्म, जी।
ठीक है। तो हमने बेसिकली ये वाला कवर कर लिया, इसको हमने देखा नहीं है बट समझ लिया है, हमने ये भी देखा कि वहाँ पे दिखेगा कैसे, तो इसलिए हम इसको स्किप करेंगे।
हम्म,
कई सारे flow के सिनारियोज हैं जो जो है क्या कहते हैं, कर सकते हो उसको गूगल कर सकते हो flow के सिनारियोज और उनको इम्प्लीमेंट कर सकते हो, ठीक है।
हम्म, जी भैया।
क्योंकि ये flow का नहीं है कोर्स, ये एडमिन का है, इसलिए हम अब इसमें इतना ही करेंगे जो है एसिंक्रोनस flows के अंदर, जो हमारा बिफोर सॉरी जो ये हमारा flow है यही हम इन दोनों केस में करेंगे, ठीक है।
जी।
कोई डाउट कोई क्वेश्चन अभी तक?
नहीं भैया।